बेलकम टू उर्जीत इनवर्सल एकेडमी फ्रेंट्स आज डेरिक वालकोट का एक फेमस प्रेंट्स अफार्व क्राई फ्रॉम अप्रिका यह थोड़ा पीडिकल्ट होने जारा आपके हैं लेकिन आपको हम इसके स्क्राइब करने के अच्छे से प्यास करते हुए प्रेंट्स एक पोएम जो है नाइन्टीन फिप्टीन में लिखी गई नाइन्टीन फिप्टीन में लिखी गई और एक पेंफुल जर्निंग है और जो डिवाइड़ लॉयलिटीज है वो इसको बताती है आप पब्लीश फिरन्स लाइन्टी सिस्टी तू और जो एक इस्ट्रक्राइब स्ट्रक्रिकूश कि की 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 जाती है ए कि ऐадц इसने एक मूंविन्स सुरूप किया था मौव मौव उसको यहां बताती है कि आथर अमिक्षर में अपनी खतम करती है रही कि मिक्स्ट आइरेनिटिस्टी को बताते कि अगर बात करें भूम की तो पूम जो हो डिखी गई है घृर्ष मे ने अजसीं में आप दो स्टेंजा में अफ्रिका के वाइलेंस की बारे में वर्ण हुआ है यानि कि ब्रिटिसर के द्वारा जो वाइलेंस है कि किन्या में जो उपनिमेश वाद है उसको यहां बताती है उसी के द्वारानिया सेट की गई आख वर बात की इस्टेंजा में अध्रिकी डिलीवा में है कन्फ्यूजयन में है और हैं किता दादा थे वह वाइट थे ऑंकि जो मदर थी एक ऐन फ्रिकन तुरिख कि और ऊसी में कहरे है कि मैं किसका उसका ऑन्पर ना का सब्सक्राइब की गई क्या है कि कि फड़ाइब रहा है उसके दादा की सब्सक्राइब पीवेश वाद अब आपडिसाट को फर्क पिवह्श बाना कि रखा था फाव मेश न सrom जिस तरह इंडिया गुलान था उस तरह किन्या भी गुलान था संघर्ष के दोनों पच्छों में दो बिद्ब्रो होता है वो सेट है स्पीकर के भीतर जो डिलीमा है वो स्पीकर बताती है वहां के पहचान के सांस्वाइब का अपना नुभव बताता है उनके जो अधिकास वर्स है उपनिवेश बात पर अधारित हैं तो चलिए फ्रेंट्स टेस्ट को इस्प्लेंड करते हैं पस्टेंजा देखिए थोड़क केरफुल इसको देखिए फ्रेंट्स इसमें देखिए फ्रेंट्स डिपकल वर्ड भी मैं आपको मिलेंगे विन्ड को कहते हैं हवा रफल कहते हैं व्याकुल करना व्याकुल कर देना आयंद टानी पाइट्स टानी पाइट्स मिन्स पीली चमड़ी पीली चमड़ी एक्शियोल में यहां कह रहे हैं जो विन्ड है उसमें जो हवा है जो हवा रुपी जो प्रिट्सर है उसने यहां एक व्याकुलता पैदा कर दी है कहां टानी पेल्ट यानि पीली चमड़ी टानी पेल्ट यहां प्रिट्स टबल मीनिंग मिलता है यानि पीली चमड़ी एक समाना की जो घास है उसको भी टानी पेल्ट करते हैं यानि क्यों दुसरा मिनिंग कर सकते हैं कि जो कोमल हवा है अपरिका की घास को उड़ाती है ब्याकुल करती है आप अपरिका की क्यूट क्यूट एज प्लाइज अपरिका के जाती है आथार ने बताया कि क्यूट जाती है के मूल करने आई लोग हैं यानि क्यूट के शमान वे तेज हैं जैसे मक्या तेज से चलती हैं बहुत जल्दी भाफ लेती हैं उसी प्रकार एक क्यूट जात भी बहुत जल्दी भाफ लेती हैं कि उन्होंने मुव्मेंट शुरू किया था जो कि माओ माओ यानि कि उसमें कहा जा रहा है जो बिटिसर के जाज़ों जो संखर से मूल के नयाई लोग उसमें कि क्यूं जाती है बहुत तेजी से आगे बढ़ती हैं बेटन अपांद ब्लाड इस्ट्रीम अब बतन का मतलब होता है सपोर्ट करना कि इसको सपोर्ट करना आप अपांद ब्लड इस्ट्रीम है यहां जो वर्ड यूज हुआ है इस कारण से जो यहां खुन खराबा हुआ है अप्रिका में अप्रिका में जो मैदान है घास के इस पे खुन की नदिया बहुती है बहुती है क्राफ्सेस क्राफ्सेस और स्केटर्ड थ्रू दर पेराड़ीस यानि यह जो क्राफ्सेस से कभी यह धर्ती का स्वर्ग था लेकिन वहां इस सब में देट बाड़ी पड़ी हुई है कि इसके कारण एक विद्रो की करण विद्रो यह था कि जो वाइलेंस था यानि कि ब्रिटीज में भी वाइलेंस किया अप्रिकन मूर्ड के लोग जो है उन्होंने भी वाइलेंस किया कि तो अक्षियोल में जो जाती है उसका काम ही है वाइलेंस करना है इसका रेजल्ट एह रहा कि जो अफिरका है वह जो पैराड़ाइस था अब वह लासों से बिखरा पड़ाया हुआ हुआ है कि ओनली दवार में को लेनल आप दो काईरियन कि वह वह कहना चाहा रहे है कि करनल घरियन वास्तों में किरा है एक यस्धा की अबार्ण चिरह करने के लिए कि छिलाता है कराई जिस्धां है को और कराईबींस ओर नो фिख आंद शेपरेट और कर रहेक जो मरे हुए लोग हैं उन पर हमें दयार नहीं करनी चाहिए और मरे हुए लोग की कुफेच्छा करता है कि आगी करता है इस्ट्रेक्टिक जस्टिफाई और जो बिद्वान और धनी लोग हैं वह स्ट्रेक्टिक का अध्यन करने में बीजी है और आराम दायक हो नीतिया बनाते हैं इस्टेटिकल नीतिया बनाते हैं नेस्ट फ्रेंट लान देखिए इस समझ गए होगे आप क्याने कि जो ब्रिटिसर हैं वो पॉलिशीज बनाने में में तेज हैं लाश्ट के दोलान देखिए पार्टि दैट वाइड चाइल है टिन बेड पर कहते हैं कि क्या हुआ अगर एक वाइड चाइल्ड है तो उसे मार डालना है है कि यह वाइड विक्वे एक अंग्रेज अंग्रेज की बच्ची को नीद में हत्या कर दी जाए तो क्या बुराई है उसमें उस बच्ची का क्या दोस है यानि कि जो गौरे लोग पॉलेशी बनाते हैं उसके वह बिरोध में हैं अफृका वह अफ्रिकन के बिरोध में हैं कि यानि वह जो गोरों के छोटी बच्चे हैं उसको भी ओँ मार देते हैं उसकी तो उस उसको बचना चाहिए लेकिन वे एक और चीज़ आगे कहते है कि लेकिन वह एक तरह से वह हिंसा है जैसे कि हिटलर ने जीउस केसाद विवार किया था सेकिन वर्ड बाज केसाद नाजीयों के दोरہ जो यहुदियों पे विवार किया गया था अमानी विवे भार था उसी के पुलना करते हैं थ्रेश्ट आउट बाई बीटर थ्रेश्ट कहते हैं पीटा जाना आउट बाई बीटर यहां बीटर से मतलब है तिसांस तो जो पिशान है और फसल काड़ते हैं उसके गरत्रस्ट किया जाता है लांग रसेश्ट जो लंबे खास के रसेश्ट ब्रेक इंद वाइट डश्ट जाइवी आज भूज कराईजेश्ट वेल्ड साइश्ट सिविलाजेश्ट वाईजेश्ट एक सफेद धूल में आइवीज आइवीज एक पच्छी होता है जो कि अप्टिकाम पाई ज्यादा बखुला के समाँ पोच रहें आइवीज धूल की तरह से हवा में आइवीज यानि को जो पच्छी हैं धूल की तरह हवावा मोड़ते हैं विलाजीश्ट वाई यानि की जो फुचान है श्यूल कारते हैं वह पॉक्ता की भाषान हैं उनकी पुपार है ने कि जो पुपार है वह और टियुक है। और बेश्ट चींद और सूखी हुई नदियों बीष्ट कहते हैं एनिवें यानि कि पासुव से भरा हुआ जो एक संवतल मैदान है वहां तक वहां तक ओधर्द सुनाई देती है सुखी नदियों और सम जानवर से भरी हुई अस्थान पर सुनाई देती हैं तक सुनाई देती है निश्ट देखें डिलीरियस आइज दीजवाईड बीष्ट की जवार्ष इसके पहले आप छोड़ें वाइलेंस जश्ट यहां एक लाइन आपको देख दीज़ेंगा दा वाइलेंस आप बीष्ट अन बीष्ट दो वाइलेंस वाइलेंस अन बीष्ट विष्ट इस रेड बीष्ट इस विष्ट रेड एज नेचुरल लाइज नेचुरल लाइज नेचुरल लाइज यहां लाइन कट गया है टाइप रेटर उबर एक जंगल का सिध्धान्त होता है कि जानवर जानवर को खा जाता है अगर खाएगा नहीं तो जिन्दा कैसे रहेगा यानि एक प्रागितिक सिध्धान तहिंसाब एक पसु दूसरे पसु को मारता है एक नेचुरल लाइज नेचुरल लाइज नेचुरल लाइज राइट मैं शीविक डिविनिटी बाइज इंफेक्टिंग पेन यानि आगे उपाते हैं करते हैं कि सजा देना जो आनेस्ट लोग हैं से किसी ब्लिचिंग प्लिंचिंग पेन वो दर्द देकर सजा देकर अब इन डिजिनिटी को बढ़ाते हैं यानि जो गोरे लोगों कहते हैं कि हम तो डिवाइन हैं हम तो बवीतर हैं लेकिन वो दूसरे को उपर हिंसा करके अपने आपको अपने आपको काट कहते हैं ऐसा भी बिल्कुल पासिल पास्बिल नहीं है ऐसा कभी नहीं हो सकता कि हम दूसरों को दर्द कर दे के हम इस तोर के पास पहुंच जाएं अपासिब्स जंगल में हिंशा हो तिफ्रेंट नेच्रल ला है लेकिन लेकिन एक गोरा व्यक्ति अगर ब्लेक और याफ्रिका में आकर हिंशा करता है तो तो वास्तों में यह जो लोग हैं जानवर के समान है वरीड वीष्ट यानिकि घबडाय हुए जो जानवर हैं उनके समान वे बेसुध है विजवार्स काईकस कहते हैं लास ड्रम कहते हैं धोल को यानिकि जो धोल होता है किसी जानवर की चमड़ी मढ़ी जाती है यह लोग जो हैं जानवर को तरह हैं और जो उनकी युद्ध है लासों की थाप पर एक खुनी खुनी डांस है यानि एक ब्लडी डांस है यानि यह लोग कैसे हैं जानवर के समान हैं इनको जो युद्ध हैं लासों की धोल के थाप पर एक खुनी देते हैं आगे फ्रेंट जगें वाइल ही काल करेज स्टील डेड नेट्यू डेड नेट्यू डेड आफ वाइट पीस कंट्रेक्ट जो देशी कंट्रेड लोग हैं नेट्यू ड्रेड हैं वह सासी हैं लेकिन आगे कहते हैं कि जो भूरे लोग हैं उन सभी को मार डालेंगे वह मारने के बास सांती आजाएं कि अगें अगें बूटेस निसेसिटी वाइप हैं अपान नेक्ट डीटी कर्ट आनि कुरूर मानावता है एक कुरूर आसकता है अवाइप हैं अपनी हाथ को पोच्चते हैं उस नमकिन सो नमकिन से इसके लिए एक गंधी काज के लिए डेटी डेटी केज यानि कि यूज के लिए एक कुरूर आमानवी कार है चो गंधी हाथ के लिए गंधी कार के लिए यूज किया जाता है अगें वेस्ट आउद कंप्राइजें विद इस्पैन द गोरिल्ला वर्ष्ट यानि गोरिल्ला ब्रेश्ट लेस्ट विद द सुपर्वेंड यानि कि जो हमारे गोरिल्ला जो इस्पैन में है स्पैनिसी वर्ड व्र था तो ओसमें गोरिल्ला जो यूद्ध था अंत ठरह से कंपेर यहां किया गया यह यहां गोरिल्ला जो यूज किया है आथर ने ने अफ्रीकन लोग है उन्के लिए यूज किया गया है यानि जो सुपर मैन के साथ लड़ते हैं उसकी पुष्टी करते हैं गुरिल्ला वर्ड यानि बेलकुर उसी तरह स्पेजिश ग्रीह युद्ध में जैसे अत्याचार हुआ यहां से आगे बाद बढ़ी जो रूड हिवादिता है वैसे ही जैसे केन्याई में उपनेश उनिवेस वाद है सुपर मैन हीरो जो है गुरिल्ला वो युद्धर करता है मेरे अंदर दोनों सब्हेताओं का बलड पर रहा हुए यानि उनकी मदर से अपनी आइजेंटिटी वहां बताते हैं कि मेरी मदर के नियाई है अब अधिता इंगलेंड वी यानि दोनों रगों का खून मेरे में हैं तो मैं सुचता हूं में इसके किसका पच्छ लेना चाहिए तो तो बार बारी इसमी कहत्ति कर रहे हैं कि मैं मेरे अंदर दोनों बलड है मैं किसका पच्छ लें यानि कि मेरे अंदर दोनों सब्हताओं का बलड है जो पौईजन लिए हुए है मैं किसकी तरफ जाओं मैं बटा हुआ हूँ मैं किसकी तरफ जाओं अब आई हुए प्रस्ट ड्रंकें अफीसर आप ब्रिटिश रूल वह चूज असे नहीं समझ में आता है मैं कैसे बटों किधर जाओं वह काता है नहीं है यहां ट्रंकर्स से मतलव जो पावरफुल अधिकारी है जो संता के नशे में अफीसर ए हुए पॉसकी परौई परवाह नहीं है यह जिन्हों ने इस से यहां उपनिवेश पटोंमेश से कभजा JOSH किया हुय इंच अपयर किती बना अफड wash तुन जो को अपरिका नियानि हैं पुलुद दादी कि सब्सक्रान कोbar अफेका की और अंहली जी पर अनुन डादा की को सब्सक्राइम कर YouTube biology Master सब्सक्राइब गें तो बढ़ना में आया कि मुझे दोनों की छो दूँ है क्या मैं दोनों के छोड़ें कि वैक वाट या उसका समर्थन करूज्यों मुझे आगे ले जाएगा यानि कि कह रहे हैं क्या मुझे खुद के दोनों हुष्सिय है उसके साथ भी स्वाद भात करना चाहिए या वही बन जाना चाहिए जो चल रहा है How can I face such Slatter Slatter and यानि कि मैं इस हत्या का कैसे सामना करूं कैसे सहूं मैं ही कूल मैं कूल रहूं How can I turn from Africa and life मैं अफरिका से कैसे मुणूं और मैं चिंदार हूं यानि कि ओ सब कैसे ठीक हो सकता है जो अफरिका के लोग है यानि मेरे दोनों तरफ खाई हैं अगर अफरिका का पच्चकर तो भी तहीं ठीक है ब्रीटिस का पच्चकर तो भी नहीं ठीक है तो तो दो क्योंकि मेरे अंदर दोनों का बलड मिला हुआ है खुड़ा डिफकल पोईम एक्षेंस मगर समझ में आया होगा मुझे आशा है तो चली एक्षेंस नेस्ट टाइम मिलते हैं झाल